मैं आपसे विनती करता हूँ कि सद्गुरु के नेतृत्व में जलवायु परिवर्तन को वापस लौटाने के लिए चलाए गए इस जागरूक धरती अभियान का हिस्सा बने। हमें यह समझना शुरू करना होगा कि जिसे हम अपनी मिट्टी कहते हैं, धरती माता एक जीवित जीव है।
एक चम्मच स्वस्थ मिट्टी में शायद धरती पर मौजूद सभी इंसानों से भी ज़्यादा सूक्ष्म जीव होते हैं और लगभग सारे जीवन का सत्तासी प्रतिशत मिट्टी पर निर्भर है।
ये जिस तरह चल रहा है, ऐसे सूक्ष्म जीवों की औसतन 2700 प्रजातियाँ हर साल गायब हो रही हैं। 80 प्रतिशत बायोमास कीड़े खत्म हो चुके हैं। पिछले 50 सालों में रीढ़ की हड्डी वाले जीवों की जनसंख्या का छियासठ प्रतिशत खत्म हो चुका है। पिछले 50 सालों में साफ पानी के बानवे प्रतिशत जीव गायब हो चुके हैं।
अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो अगले साठ सालों में पूरी ऊपरी मिट्टी गायब हो जाएगी।
अगर हम ये सब ठीक करने के लिए अभी से काम करने लग जाएँ तो अगले 15 से 25 सालों में हम मिट्टी को काफी हद तक पुनर्जीवित कर सकते हैं। पर अगर हम इसे 30 से 40 सालों के लिए ऐसे ही छोड़ दें तो जैव विविधता को नुकसान होगा और फिर हम कोशिश करें तो 150 से 200 साल लग जाएँगे। तो इसलिए ये अभी जरूरी है।
मैं सबसे विनती करती हूँ कि साथ में आए और मिट्टी बचाने के लिए जागरूक धरती अभियान का हिस्सा बने।
मैं आप सबसे कहता हूँ कि इसका समर्थन करें, इसके लिए रैली निकालें और इसके साथ बने रहें।
हमें पता है कि हमें क्या करना चाहिए, तो आइए इसे संभव बनाएँ।